अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, स्वागत है आपका अस्मास किचन में। तो आज हमारे किचन में बनने वाली है स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम और इसे हम बनाने वाले हैं सिर्फ इन तीन चीज़ों से। तो यहाँ हमने तीन सौ ग्राम स्ट्रॉबेरी ली और तीन सौ ग्राम व्हिपिंग क्रीम लिए। अगर आपके पास में व्हिपिंग क्रीम ना हो तो आप फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं, तो वो आप चार सौ ग्राम ले लें। और यहाँ हमने कंडेंस मिल्क आधा कप से थोड़ा सा ज्यादा लिया है। अगर आप फ्रेश क्रीम लें तो कंडेंस मिल्क एक कप ले लें, क्योंकि व्हिपिंग क्रीम ली है तो ये थोड़ी सी मीठी होती है। स्ट्रॉबेरी का ये टॉप हिस्सा हम हटा देते हैं। स्ट्रॉबेरी के हम इस तरह पीस कर लेंगे, छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। अब एक जार में डालकर इसे दरदरा सा पीस लेंगे। स्ट्रॉबेरी को हमने दरदरा पीस लिया है। अब क्रीम को हम फेंट लेते हैं। तो आप चाहें तो इसे हाथ से ही फेंट लें या फिर बीटर से फेंट लें। तो हम इसे बीटर से फेंट लेते हैं। अगर आपके पास में बीटर ना हो तो आप इसे हाथ से फेंट लें। क्रीम को हम यहाँ बहुत ज्यादा नहीं फेंटेंगे, हल्का सा ही हम इसे फेंटेंगे। क्रीम को हमने यहाँ बहुत ज्यादा नहीं फेंटा है, सिर्फ हल्का सा ही फेंटा है। अगर आप इसे हाथ से फेंटते हैं तो थोड़ा सा इसे अच्छे से फेंट लें। तो हमने इसे बीटर से फेंटा है तो ये बहुत जल्दी फिट गई है, ये देखिए। अब इसमें डालेंगे हम स्ट्रॉबेरी, कंडेंस मिल्क डाल देंगे। सारी चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद में अब इसे हम रखेंगे जमने के लिए। तो यहाँ हमने एक कंटेनर ले लिया है। अब इसमें हम ये डालेंगे। इसके ऊपर लगाएंगे हम एल्युमिनियम फॉइल, ताकि इसके ऊपर बर्फ ना जमे, यानी ये क्रिस्टलाइज ना हो। और इसका लगा देंगे हम ढक्कन और इसे हम रख देते हैं आठ से दस घंटे के लिए फ्रीजर में। चलिए तो आइसक्रीम को हम देख लेते हैं। ये देखिए आइसक्रीम बहुत अच्छी जमी हुई है। ये देखिए इस पे बर्फ भी नहीं जमी है। अब इसे हम निकालेंगे। आइसक्रीम निकालने के लिए आप आइसक्रीम स्कूप को थोड़ा सा गर्म पानी में रखें। इससे क्या होता है कि आइसक्रीम अच्छे से निकलती है। तो हमने इसे थोड़ा सा गर्म पानी में रखा था। अब इसे हम निकालेंगे। तो लीजिए, बहुत ही मजे की, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से तैयार होने वाली स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली एक नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।